इन Ahhh some food in in the food web फूर्व snackमा गिया कि िखिध के बाद सिकंश में खाने वाले हैं जैसे की ग्राँस को खाने वाले फ्रोग सब्लस को खाने वाला स्द्ट में यह एक चेन बना जाती इस्स्टम के तो सुरीज ओफ organism feeding on one another organism की एक सीरीज चल रही है जो एक दूसरे के ओपर depend है खाने के लिए मतलब एक दूसरे के ओपर depend है अपने खाने के लिए वह है फूट चैन एच स्टेप ऑप फूट चैन फार्मो ट्रोफिक लेवला फूटवब इंडर इंटर के चैन फूट चैन ओपरेटिंग एन एको सिस्टम तेखो फूट चैन वह आपस हुआ इंटर कनेक्टट पूट रहा है मतलब एक और दूशरा दूसरे के बात तीसरा इ फूडवेब यह है कि कैसारी फूडचेन उसमें इंटरकनेक्टिट आपसमें जोड़ी हुई है तो वह जाल बना रही है तो फूडवेब हो गई वह तो इंटरकनेक्टिट फूडचेन अब ओपरेटिंग इन एकोसिस्टम विच इस्टैबलेस्टे नेटवर्क अफ रेलेश उसमें फूडचेन आपसमें इंटरकनेक्टिट हुंगे तो बनादेंगे फूडवेब फूडचेन मतलब एक सिंगल बारके मडशीन आपार्न वूर्ट वेब मतलब ओके सारी फॉर्ट निलेंगे इंतरगों पीछ पीछ में फॉर्ट वेब ही इस लिविंग इन एको सिस्टम इस फॉर्ट पार्ट नहीं है वो केस्ट पार्ट है तो इस तरह से बनता है food web, food web never state है, कभी state हो नहीं सकता है, क्योंकि इसमें state होती है food chain, एक बाद दूसरा दूसरी बाद तीसरा, but food web जो दूसरा है, वो दूसरे food chain में भी खा रहा है, food chain का जो source हो से भी खा रहा है, तो यह कभी state नहीं हो सकता है, food web provide करता है alternate pathway of food availability, food web यह कहता है कि यह खाने के लिए अवलबल नहीं, तूसरी चीज खा लो, तो यह alternate रास्ते भी दिखाता है, food chain में ऐसा नहीं है, food chain के बाद एक बाई, one by one ही चला गया, more alternative in food web, make the ecosystem more stable, अगर बहु सारा alternative अवलबल होंगे, तो ecosystem maintain रहेगा, क्योंकि वो एक के उपर डिपेंड नहीं है, आपने ग्रास को खाते हैं, टियर, डियर हो खाते हैं, यह एक food chain हो गई, flower से रस लिए flies, फ्लाइस हो खाते है, frog, frog को खाते, snake, snake को खाते, eagle, जैसे ही next, grass को खाते, grass हो खाते, grass हो पर, grass हो खाते, frog, frog, snake, snake, eagle, तो यह तो सब single दे उसमें डारेक्षन चलने वाली है, एक री ड तो ग्रास ओपर रह बना रहा है तो यह एक जाल बना रहा है तो यह फूडवेब है कि यह फूड वेब को भी स्टेट डारेक्शन में नहीं हो सकते हैं और इसमें कही alternate source available होते हैं तो यह अगर alternate source ज्यादा है अच्छी food वैब रहेगा अच्छी food वैब रहेगा तो ecosystem भी maintained रहेगा